Hello everyone, welcome back to my channel skillark. मैं हूं प्रियंका और जो आज की हमारी क्लास रहेगी इस क्लास में Exercise 11.3 का Introduction Part 2 हम देखने वाले हैं। तो आ, पिछली क्लास में हमने देखा कि अगर किसी प्लेन का नॉर्मल फॉर्म यानी प्लेन की इक्वेशन नॉर्मल फॉर्म में किस तरीके से फाइंड करते हैं, और उसमें हमने कई सारी बेसिक चीज़ें समझी जिसकी ज़रूरत थी समझने की, क्योंकि अगर वो नहीं समझेंगे तो आपको सारी जो चीज़ें हैं वो समझ में नहीं आएंगी। इसलिए पिछला वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा Introduction Part 1, क्योंकि उसमें मैंने सारी बेसिक चीज़ें कवर कर दी हैं। अब यहाँ पर हम फटाफट से आगे के जो फॉर्म है, अलग अलग इक्वेशंस हैं, वो हम फाइंड करेंगे, ठीक है। तो आइए इस पर आते हैं। बाकी पिछले वीडियो के लिंक ऊपर आपको मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो लिंक मेंशन है ही, ठीक। चलो सो आज की क्लास में हम देखेंगे Eqn of a plane. हमको एक प्लेन दिया जाएगा, ठीक है, उसकी इक्वेशन फाइंड करना, लेकिन किस कंडीशन में, जब हमको एक परपेंडिकुलर दिया जाए, perpendicular vector दिया जाएगा, यानी इस प्लेन पर एक perpendicular vector. अब पिछली क्लास में जो नॉर्मल फॉर्म हमने पढ़ा था उसमें हमको एक नॉर्मल दिया गया था, मतलब एक परपेंडिकुलर दिया गया था, ठीक है। तो इसीलिए उसको हम नॉर्मल फॉर्म, क्योंकि उसमें सिर्फ एक ही चीज हमको दी गई थी, सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल। अब नॉर्मल की डिस्टेंस दी गई थी ओरिजिन से, तो डिस्टेंस, अब सीधी सी बात है वेक्टर के लिए डिस्टेंस, और हमको क्या चाहिए पड़े, पड़ेगा डायरेक्शन। इसीलिए वहां पर हमने सबसे पहले डिस्टेंस और डायरेक्शन फाइंड करके उसको एक वेक्टर में कन्वर्ट किया था, ठीक है। तो पूरी कहानी अपन पिछली क्लास में समझ चुके हैं। अब यहाँ पर हमको दिया जाएगा perpendicular vector. अब ये वेक्टर कहीं से भी आ सकता है इस पर, ठीक है, बस इस प्लेन पर परपेंडिकुलर रहेगा and passing through a given point, और ये जो प्लेन है ये एक point से पास होगा, ठीक है। तो ये एक तरह का यूनिक प्लेन है, इसलिए हम इसकी इक्वेशन फाइंड कर सकते हैं, क्योंकि अगर देखा जाए तो अगर सिर्फ और सिर्फ हमको इतना बोला जाता कि उस प्लेन की इक्वेशन हम फाइंड करेंगे जहां पर हमको एक perpendicular vector दिया जाए, तो भाई perpendicular vector से जाने वाले कई सारे प्लेन हो सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए हम यहाँ पर देख रहे हैं यूनिक प्लेन। तो यूनिक इसमें क्या है कि पहली चीज तो ये है कि इसमें हमको perpendicular vector तो दिया है, लेकिन ये किसी एक point से पास होगा, ठीक है, इसलिए ये यूनिक है। पिछली क्लास में जो नॉर्मल फॉर्म हमने पढ़ा था उसमें जो नॉर्मल हमको दिया था वो ओरिजिन से परपेंडिकुलर था प्लेन पर, ठीक, क्लियर। चलो सो अब इसको देखेंगे, यहां पर हमको दिया है एक perpendicular vector, तो हमने सपोज कर लिया कि ये हमारा perpendicular vector है, वेक्टर एन, ठीक है, क्लियर है ना। अब ये वेक्टर कहीं पर भी हो सकता है, बस प्लेन पर परपेंडिकुलर है, इतना हमको पता है। और हमको ये चीज पता है कि अगर प्लेन पर ये परपेंडिकुलर है तो प्लेन पर कोई भी point या कोई भी लाइन आएगी उस पर तो ये परपेंडिकुलर होगा ही होगा। चलिए अब इसके बाद एक point दिया है जो जिससे हमारा प्लेन पास हो रहा है। तो हमने देखा कि प्लेन पर कोई point हमने ले लिया point ए, ठीक है, प्लेन पर हमने एक point लिया ए। अब जब भी हमको कोई point दिया जाता है तो हम उसके जो कोऑर्डिनेट्स है वो हम क्या सपोज करते हैं, x one y one z one, अगर हमको दिया है तो, ठीक है। तो ये point हो गया आपका ए। अब इसका पोजीशन वेक्टर ओरिजिन से ओ ए, जिसको हम ले लेते हैं वेक्टर ए, ठीक है। तो लाइंस की इक्वेशन जब हमने फाइंड करना सीखी थी तब भी हमको एक point अगर दिया जाता है तो हमने उस point को ए लिया है और इसका जो पोजीशन वेक्टर है वो हो गया वेक्टर ए। इसके बाद हमने ये सपोज किया कि एक point और ले लिया हमने इस पे, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे ये जो एपी वेक्टर है, ये point हमने पी लिया है जिसके कोऑर्डिनेट्स रहेंगे एक्स वाई और जेड, और इसका पोजीशन वेक्टर जो रहेगा ये रहेगा वेक्टर आर। तो जो point हमने अपने मन से लिया है उसके coordinates x comma y comma z और इस point का पोजीशन वेक्टर रहेगा वेक्टर आर, ठीक है। अब हमको ये चीज पता है, मैंने अभी आपको बताया कि ये जो वेक्टर एन है ये प्लेन पर परपेंडिकुलर है, तो प्लेन पर यहाँ पर ये जो वेक्टर है एपी, इस पर भी परपेंडिकुलर होगा कि नहीं होगा, ठीक है। क्लियर, समझ में आ गई बात। तो देखिए सबसे पहले सारी चीजें हम लिख लेते हैं। Vector N is perpendicular to the plane and कुछ बात समझ में आई कि हमको यहाँ पर वेक्टर एन जो है ये परपेंडिकुलर दिया है और एक point दिया है, ठीक है ना, एक परपेंडिकुलर और एक प्लेन। तो परपेंडिकुलर दिया है वेक्टर एन जो प्लेन पर परपेंडिकुलर है और एक point दिया है ए जिसके कोऑर्डिनेट्स हैं x one y one z one और इसका पोजीशन वेक्टर हो गया वेक्टर ए। अब हमने इसके बाद लेट किया, लेट, ठीक है, हमने एक point पी सपोज किया जो प्लेन पे है, ठीक है, कोई एक point है और इसका पोजीशन वेक्टर है वेक्टर आर। अब हमको ये चीज पता है कि भाई अगर प्लेन पर कोई वेक्टर परपेंडिकुलर है तो सीधी सी बात है कि यहाँ पर ये जो लाइन आपकी एपी बन रही है यानी एपी वेक्टर है, तो एपी वेक्टर और एन वेक्टर दोनों परपेंडिकुलर होंगे। तो यहाँ पर यही कहानी हमेशा चलेगी कि अगर दो वेक्टर परपेंडिकुलर हैं, मतलब हमको ये चीज पता है कि दोनों का जो डॉट प्रोडक्ट होगा वो क्या होगा, जीरो। तो बस बात खत्म। तो यहाँ पर अपन लिखेंगे and vector AP perpendicular to vector N, ठीक है, वही प्लेन पे परपेंडिकुलर है तो एपी पर तो परपेंडिकुलर होगा ही होगा ये हमारा वेक्टर, ठीक है। तो अब जब दो वेक्टर परपेंडिकुलर होते हैं तो इनका डॉट प्रोडक्ट जो होता है यानी vector AP dot vector N equal to क्या होगा, जीरो, ठीक है, क्लियर। अब ये जो एपी वेक्टर है अगर ये हमको फाइंड करना है तो देखो आप दो चीजें कर सकते हो, यहाँ पर चाहो तो ट्राइंगल लॉ लगा लो इसमें, और चाहो तो हमको ये चीज पता है कि किसी भी वेक्टर को जब हम फाइंड करते हैं तो ये हमारा इनिशियल point है, ये टर्मिनल point है, ये चीज मैं कई बार आपको बता भी चुकी हूँ।
तो टर्मिनल point के पोजीशन वेक्टर में से इनिशियल point के पोजीशन वेक्टर को माइनस कर देते हैं, यानी कि vector OP minus vector OA। OP हमारे पास है वेक्टर आर और OA है वेक्टर ए। लीजिए, तो AP की वैल्यू ये आ गई हमारी, तो यहाँ लिख देंगे हम, लीजिए आ गया आपका vector form of this plane. तो वेक्टर इक्वेशन आ गई इस प्लेन की, किस कंडीशन में, जब हमको एक point दिया जाएगा जिसका पोजीशन वेक्टर ए है और एक हमको perpendicular vector दिया जाएगा जो कि है वेक्टर एन। तो यहाँ पर समझने वाली कोई दिक्कत ही नहीं है कि अगर आपको कभी भी क्वेश्चन में दिया जाता है कि प्लेन की इक्वेशन फाइंड करिए और इस ये किस एक point से पास हो रहा है और इसका perpendicular vector ये है, तो perpendicular vector आपका वेक्टर एन रहेगा और जो point आपको दिया जाएगा उसका पोजीशन वेक्टर वेक्टर ए रहेगा, that's it, काम खत्म, ठीक है। तो ये हो गया आपका vector equation of the plane, ठीक है, passing through a point and perpendicular to a given vector, that's it, ठीक है। अब इसका हमको क्या फाइंड करना है, कार्टेशियन फॉर्म और फाइंड करना है तो कर लेते हैं। तो यहीं कहीं करते हैं, देखो वेक्टर आर क्या हो जाएगा आपका, क्योंकि ये पी point का पोजीशन वेक्टर है और पी के कोऑर्डिनेट्स एक्स वाई जेड, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका देखो x i cap plus y j cap plus z k cap, तो मैं डायरेक्ट रख रही हूँ, है ना, माइनस। अब एक ए वेक्टर क्या है अपना, ए जो है ये किसका पोजीशन वेक्टर है, point ए का, तो x one i cap y one j cap z one k cap, और ये माइनस जाएगा, देखो ये माइनस को हम अंदर ले जा रहे हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका x one i cap minus y one j cap minus z one k cap. बात समझ में आ गई। ये माइनस साइन वेक्टर ए के अंदर गया तो सबके साइन चेंज कर दिया, और आपका वेक्टर एन, तो वेक्टर एन का हम क्या करते हैं, देखो जो वेक्टर एन है, अब सीधी सी बात है ये परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको पिछली क्लास में भी बताया था कि लाइन में क्या होता था कि लाइन की डायरेक्शन फाइंड करने के लिए हम क्या करते थे, उसके पैरेलल हमको एक वेक्टर दिया जाता था, और हमारे प्लेन में डायरेक्शन फाइंड करने के लिए हमको एक वेक्टर दिया जाएगा लेकिन परपेंडिकुलर। तो जो perpendicular vector है ये आपके प्लेन को डायरेक्शन देगा, और ये perpendicular vector जो रहेगा, अब small a i plus b j plus c k तो नहीं लिखेंगे हम, यहाँ पर ले लेते हैं कैपिटल ए आई कैप, क्योंकि कैपिटल एन ले रहे हैं, b j cap plus c k cap, ठीक है। तो यहाँ लिख लेते हैं अपन a i cap plus b j cap plus c k cap equal to zero. और यहाँ पर आपका देख पा रहे हैं आप, पिछले फॉर्म में आपका स्मॉल डी था, क्योंकि वहां पर हमको परपेंडिकुलर डिस्टेंस दी गई थी ओरिजिन से, यहाँ पर डिस्टेंस का कोई काम नहीं है। ये आपका वेक्टर है, सीधा सीधा वेक्टर ही दिया है आपको, सीधा सीधा वेक्टर दिया है जो प्लेन पर परपेंडिकुलर है और एक point दिया गया है, ठीक है। बस इसको सॉल्व कर लीजिए तो आप देखेंगे ये आ जाएगा x minus x one i cap, y minus y one j cap ठीक है, क्लियर, इतनी बात आ गई समझ में। अब इनका डॉट प्रोडक्ट कर दीजिए तो आई का आई में होगा, जे का जे में होगा, के का के में होगा। तो सीधी सी बात है x माइनस एक्स वन का ए में, y माइनस वाई वन का बी में और z माइनस जेड वन का सी में। तो ये हो जाएगा। तो लीजिए ये आ गया आपका Cartesian equation of the plane. ठीक है, किस कंडीशन में, जब आपको एक point दिया जाएगा तो x one y one z one ये आपके गिवन point के कोऑर्डिनेट्स रहेंगे। ए बी सी क्या रहेगा आपका, जो आपको perpendicular vector दिया जाएगा ना उसके डायरेक्शन रेशियोज। समझ में आ गई बात। तो भाई वेक्टर एन है, ठीक है, मतलब यहाँ पर ये शो करेगा इसकी डायरेक्शन को, और डायरेक्शन में डायरेक्शन रेशियोज तो होंगे ही होंगे। ओके ठीक है, समझ में आ गई बात। तो लीजिए इसको आप नोट करिए वीडियो को पॉज करके। अब एक एग्जाम्पल करेंगे, आपको क्लियर हो जाएगा सारा सब कुछ। सो, यहाँ पर हमने लिया एग्जाम्पल नंबर 17। तो अभी हमने जो प्लेन की इक्वेशन का एक फॉर्म पढ़ा है जिसमें हमको एक point दिया जाएगा और perpendicular vector दिया जाएगा, और अगर perpendicular vector नहीं दिया जाता है तो perpendicular vector के डायरेक्शन रेशियोज दिए जाएंगे, राइट। ठीक है, तो मेन हमको डायरेक्शन रेशियोज की तो जरूरत है ही। तो खैर हमको वेक्टर और कार्टेशियन दोनों फॉर्म फाइंड करना है, तो चलिए करते हैं। सबसे पहले वेक्टर फॉर्म पे बात करते हैं। तो यहाँ पर अगर वेक्टर फॉर्म चाहिए तो गिवन point है ये, चलिए तो लिखते हैं। बात समझ में आ गई कि भाई थोड़ा सा रफ फिगर बना के आपको समझा देती हूँ मैं कि इस तरीके से हमारे पास एक प्लेन है। बात समझ में आ गई। अब इस पर एक कोई point हमको गिवन है, तो जो गिवन point होता है वो होता है ए point, यानी कि ए point के कोऑर्डिनेट्स होते हैं एक्स वन, वाई वन और जेड वन। इसके बाद इस पर हमको दिया है परपेंडिकुलर लाइन के डायरेक्शन रेशियोज दिए गए हैं, तो परपेंडिकुलर लाइन जो भी रहेगी आपकी इस तरीके से, तो इसके डायरेक्शन रेशियोज दिए गए हैं टू थ्री माइनस वन, मतलब कि two i cap plus three j cap minus k cap, यानी डायरेक्शन रेशियोज है ना ये, तो ये वेक्टर एन हमको इस तरीके से दिया हुआ है। ठीक है, समझ में आ गई बात। और यहाँ पर कोई point पी है जो हम अपने मन से सपोज करते हैं, तो ए पी वेक्टर, इसका जो पोजीशन वेक्टर है वेक्टर ए हो जाएगा, इसका पी point का पोजीशन वेक्टर वेक्टर आर हो जाएगा। तो ये पूरा फिगर अपना तैयार हो गया। ठीक है, चलिए तो जहां पर परपेंडिकुलर की बात आएगी प्लेन में, मतलब वेक्टर एन की बात हो रही है। ठीक है, समझ में आ गई बात। तो आपका वेक्टर एन क्या हो जाएगा, two i cap plus three j cap minus k cap. इन दोनों चीज की अपने को जरूरत थी, और वेक्टर आर अपना point पी जो अपन ने मन से लिया है उसका पोजीशन वेक्टर है। तो चलिए सीधा सीधा फाइंड करते हैं। सो Vector equation of the plane क्या था अपना, vector r minus vector a minus, oh sorry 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 dot vector n equal to zero. तो r माइनस ए, तो r को तो r रहने दो, माइनस ए वेक्टर अपना क्या है, कहाँ गया, five i two j minus four k, तो यहाँ अपन ने लिखा five i cap plus two j cap minus four k cap, ठीक है। और वेक्टर एन क्या है अपना, यहाँ पर लिख देते हैं अपन two i plus three j minus k cap equal to zero. तो ये आ गई आपकी vector equation of the plane, ठीक है, passing through a point and perpendicular to this vector, या फिर इसके डायरेक्शन रेशियोज हमको दिए गए थे। बात समझ में आ गई। अब कार्टेशियन फॉर्म और फाइंड कर ही लेते हैं। तो देखिए इसके लिए अपने को जरूरत किस किस चीज की है, एक point से पास हो रहा है अपना प्लेन, तो point अपने को दिया है ए, क्या दिया है फाइव टू माइनस फोर, ठीक है, एक point दिया है अपने को, है ना। और इसके बाद डायरेक्शन रेशियोज दिए हैं two three minus one, direction ratios of line perpendicular to the plane, ये अपने को क्या दिए हैं टू थ्री माइनस वन। तो परपेंडिकुलर की जब भी बात आएगी, अगर कोई भी लाइन है जो कि प्लेन पर परपेंडिकुलर है तो मतलब वो आपके ये रहेगा ए, ये रहेगा बी और ये रहेगा सी, ठीक है। चलिए, तो अपना क्या फॉर्म था, डायरेक्ट आप चाहें तो फॉर्मूले में भी वैल्यू रख सकते हैं और चाहें तो इससे भी फाइंड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए ए, ए यानी कि two x minus x one plus b यानी three, y minus y one यानी टू प्लस सी यानी कि माइनस वन, तो plus minus minus z minus z one यानी माइनस फोर, तो ये plus four equal to zero. तो ये आ गई आपकी इक्वेशन। इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई कर लीजिए तो ये हो जाएगा two x, two five ज़ार ten, three y, three two ज़ार सिक्स और minus z minus four equal to zero. तो ये हो जाएगा आपका two x plus three y minus six और six plus four ten, ten plus ten twenty, minus twenty equal to zero. बात समझ में आ गई। और आप चाहें तो माइनस ट्वेंटी को उस तरफ ले जाइए, तो ये इक्वेशन आ जाएगी आपकी two x plus three y minus z equal to twenty. तो ये हो गया आपका एग्जाम्पल नंबर सेवनटीन। तो आप देख पा रहे होंगे कि क्वेश्चंस जब करने की बारी आती है तो ये क्वेश्चंस उतने ही सिंपल हैं, लेकिन ज़रूरत इस चीज़ की है कि हमको सारी चीज़ें पता हों कि अगर कोई एक point दिया है तो उस point का पोजीशन वेक्टर वेक्टर ए रहेगा, वेक्टर ए को हम इस तरीके से यूज़ करेंगे और ये जो रहेगा ये हमेशा डायरेक्शन को शो करेगा, ठीक है। मतलब, मतलब ये जो वेक्टर रहेगा इसमें जो भी आपका आई जे के के साथ रहेगा वो आपके रहेंगे डायरेक्शन रेशियोज, राइट, ठीक है। तो लीजिए ये हो गया आपका एग्जाम्पल नंबर सेवनटीन कंप्लीट।
सो यहाँ पर हम equation of a plane passing through three non collinear points, अगर हमको तीन नॉन कोलिनियर पॉइंट्स दे दिए जाते हैं तो उस कंडीशन में हम प्लेन की इक्वेशन कैसे फाइंड करेंगे। तो एक चीज का ध्यान दें, यहाँ पर बोला है नॉन कोलिनियर point, अगर कोलिनियर होते तो हमको ये चीज पता है कि अगर तीन कोलिनियर point हैं इस तरीके से, तो तीन कोलिनियर पॉइंट्स तो कई सारे प्लेन पास हो सकते हैं। समझ में आ रही ना बात? तो अगर तीन कोलिनियर पॉइंट्स अगर हमको दे दिए जाते थ्री डायमेंशन स्पेस में, तो इस, इन तीन कोलिनियर point से पास होने वाले कई सारे प्लेन हो सकते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने जब 11.3 स्टार्ट करी तभी मैंने आपको बताया था कि प्लेन हमको चाहिए यूनिक। तो यूनिक किस कंडीशन में रहेगा, अगर तीनों पॉइंट्स जो रहेंगे ये नॉन कोलिनियर होंगे उसी कंडीशन में, राइट, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको अपन। तो यहाँ पर हमने तीन point लिए हैं, point आर, एस और टी, ठीक है। तो देखिए जो point हमको दिए जाएंगे, ऑब्वियसली ये जो तीनों point है ये हमको दिए जाएंगे, मतलब पहला point आर, दूसरा एस, तीसरा टी। तो आर point के कोऑर्डिनेट रहेंगे x one, y one, z one, इसका पोजीशन वेक्टर रहेगा वेक्टर ए। दूसरा point रहेगा एस, इसके coordinate x two, y two, z two, position vector B, और तीसरा point T, x three, y three, z three, और इसका पोजीशन वेक्टर रहेगा वेक्टर सी। और एक point हम अपने मन से लेंगे point पी, ठीक है, तो इसका पोजीशन वेक्टर रहेगा vector R, coordinates x y z. तो देखिए थोड़ा फटाफट से समझ लेते हैं इसको। आर का पोजीशन वेक्टर हो गया वेक्टर ए, एस का हो गया वेक्टर बी, और टी का हो गया वेक्टर सी। बात समझ में आ गई क्लियरली। अब इसके बाद इसकी डायरेक्शन नहीं दी है प्लेन की, तो प्लेन की डायरेक्शन फाइंड करने के लिए अगर आप देखें, अगर हम वेक्टर आर एस और वेक्टर आर टी, ठीक है, तो वेक्टर आर एस और आर टी का अगर क्रॉस प्रोडक्ट कर दें तो यहाँ पर हमको perpendicular vector मिल जाएगा R S cross R T, ठीक है। तो R S cross R T जो रहेगा ये इस प्लेन पर परपेंडिकुलर रहेगा। प्लेन पर परपेंडिकुलर, प्लेन पर हमने कोई point ले लिया, इसको हटाते हैं, इसको इधर लिख लेते हैं। हमने एक point लिया point पी, जैसा कि मैंने आपको बताया ये point हम अपने मन से ले रहे हैं इस प्लेन पर, क्योंकि प्लेन पर तो कई सारे point हो सकते हैं, प्लेन पर कई सारे point हो सकते हैं, उन्हीं में से कोई एक point हमने उठा लिया point पी, और इसका जो पोजीशन वेक्टर है ये रहेगा वेक्टर आर, राइट। और सीधी सी बात है, इसको हमने अभी अपने मन से सपोज किया तो आर की से पी की तरफ जाएंगे तो वेक्टर आर पी, मतलब आर पी पर ये जो R S cross R T है ये रहेगा परपेंडिकुलर, क्योंकि प्लेन पर कोई भी point हमने ले लिया पी, तो ये जो आर पी है इस पर R S cross R T perpendicular रहेगा, तो बस काम अपना बन गया। तो collinear point R S and T और इनके बारे में सब कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, clear. And vector R S cross R T is perpendicular to the plane, ठीक है। Let P be any point on the plane, तो भाई प्लेन पर अगर कोई point है और गिवन point से अगर सपोज किए गए point को हम ज्वाइन करते हैं तो एक हमको वेक्टर मिलेगा जिस पर जो भी perpendicular vector है वो उस पर परपेंडिकुलर तो होगा ही होगा, ठीक है भाई। इस, इस तरीके से ये आपका प्लेन है, सपोज करिए इस प्लेन पर इस तरीके से कोई perpendicular vector है। अब आप यहाँ पर कोई point ले लो, यहाँ पर ले लो, यहाँ पर ले लो, तो ऐसे देखोगे तब भी 90 डिग्री का एंगल बनाएगा, ऐसे देखोगे तब भी 90 का एंगल, ऐसे देखोगे तब भी 90 का एंगल। तो point आप कहीं पर भी ले रहे हैं, यहाँ ले रहे हैं, कहीं पर भी ले रहे हैं। अब ये तो टू डी है, टू डी में इतना क्लियर नहीं दिखता है, ठीक है। तो वही मैं आपको बता रही हूँ कि इस तरीके से अगर ये परपेंडिकुलर है इस प्लेन पर, तो इस प्लेन पर आप यहाँ point ले लो, तो इसके फुट से ये परपेंडिकुलर यहाँ रहेगा, यहाँ रहेगा, यहाँ रहेगा, कहीं पर भी point ले लो, परपेंडिकुलर तो रहेगा ही रहेगा। तो P be any point on the plane and R S cross R T is perpendicular to the vector R P. अब जो दो वेक्टर अगर परपेंडिकुलर हैं तो उनका डॉट प्रोडक्ट होगा जीरो, तो यही हो जाएगा R P dot R S cross R T equal to zero, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा अपन डायरेक्ट करेंगे, आर पी की बात करी जाए तो अगर कोई वेक्टर फाइंड करते हैं तो उसके टर्मिनल में से इनिशियल को माइनस करते हैं, O P minus O R, तो ओ पी है अपना आर, ये ओ टी है सी, ये ओ एस है बी और ओ आर है ए, ठीक है। तो देखिए O P minus O R, तो O P minus O R तो R minus A, R S तो O S minus O R, तो O S minus O R यानी B minus A, R T तो O T minus O R, तो O T minus O R यानी सी माइनस ए। तो बात समझ में आ गई। बस ये हो गया आपका vector equation of the plane passing through three non collinear points, ठीक है। तो ए पहले point का पोजीशन वेक्टर, बी दूसरे point का पोजीशन वेक्टर और सी तीसरे point का पोजीशन वेक्टर। बात समझ में आ गई, क्लियर? तो इसको नोट करिए। तो अब इसका कार्टेशियन फॉर्म हम देखेंगे, ये तो हो गया इसका वेक्टर फॉर्म। तो अब सीधी सी बात है, वेक्टर आर क्या हो जाएगा अपना, या आर माइनस ए ही लिखते हैं, तो आर माइनस ए वेक्टर देखते हैं अपन। तो वेक्टर आर क्या हो जाएगा अपना, X I Y J Z K, ठीक है, हम्म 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 ठीक है। वेक्टर ए क्या हो जाएगा, X one I cap Y one J cap plus Z one K cap, ठीक है। वेक्टर बी हो जाएगा अपना X two I cap Y two J cap और जेड टू के कैप, और वेक्टर सी हो जाएगा X three I cap Y three J cap और जेड थ्री के कैप, ठीक है। चलो तो सबसे पहले आर माइनस ए अपन फाइंड कर रहे हैं। आर माइनस ए क्या हो जाएगा, R minus A, X minus X one, Y minus Y one, Z minus Z one.
ठीक है, फिर b minus a, b minus a, x two minus x one, y two minus y one, z two minus z one, c minus a, x three minus x one, y three minus y one, z three minus z one. ठीक है, तो ये सारी वैल्यूज आ गई, तीनों वैल्यू, तीनों वैल्यू को यहाँ पर रखेंगे तो आपको डॉट प्रोडक्ट भी करते आता है, क्रॉस प्रोडक्ट भी करते आता है। तो डायरेक्ट मैं इसका फॉर्मूला लिख रही हूँ, क्या आएगा, x minus x one, y minus y one, z minus z one, यहाँ आएगा, ठीक है, और यहाँ आएगा। तो जब इस डिटर्मिनेंट को आप सॉल्व कर लेंगे तो आपको मिल जाएगा आपका कार्टेशियन फॉर्म, राइट। समझ में आ गई बात। तो लीजिए यहाँ पर हमने तीसरे टाइप की Eqn of a plane भी देख ली, जिसमें तीन नॉन कोलिनियर पॉइंट्स आपको दिए जाएंगे और उस कंडीशन में आपको वेक्टर इक्वेशन या फिर कार्टेशियन इक्वेशन अगर फाइंड करनी होती है प्लेन की, तो वेक्टर इक्वेशन इससे आप फाइंड कर सकते हैं और कार्टेशियन इक्वेशन आप इससे फाइंड कर सकते हैं। ओके, ठीक, क्लियर, समझ में आ गई बात। तो चलिए एग्जाम्पल करते हैं। सो, यहाँ पर एग्जाम्पल नंबर 18 बड़ा ही सिंपल सा एग्जाम्पल है। हमको सिर्फ और सिर्फ वेक्टर इक्वेशन फाइंड करनी है और हमको तीन पॉइंट्स दिए गए हैं। Find the vector equations of the plane passing through the points this, this and this. ठीक है, तो फॉर्मूला अभी हमने देखा है। चलिए फॉर्मूला हमारा क्या होता है, सबसे पहले लिखते हैं r minus a dot b minus a cross c minus a equal to zero. ठीक, और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो आपका पहला point रहेगा उसका पोजीशन वेक्टर वेक्टर ए, दूसरा point का पोजीशन वेक्टर वेक्टर बी और तीसरे point का पोजीशन वेक्टर वेक्टर सी, यानी पहले point से वेक्टर ए मिल जाएगा, दूसरे से बी और तीसरे से सी। ठीक, तो बात क्लियर हो गई, बस वैल्यू रख दीजिए। बी माइनस ए, तो बी माइनस ए डायरेक्ट करके लिख देते हैं, minus two I minus two I minus four I. ठीक, बी माइनस ए कर रहे हैं तो माइनस टू आई में से माइनस टू आई करेंगे तो minus four I, minus three J minus five J, five plus three eight, तो minus eight J, five minus minus plus five plus three eight K. ये हो गया अपना B minus A cross C minus A, तो सी में से ए माइनस किया तो अपना आ गया थ्री आई minus two J और zero K equal to zero. ठीक, समझ में आ गई बात? ठीक है, तो बी माइनस ए ये आ गया, फिर क्रॉस, फिर सी माइनस ए, ये बस खत्म। तो ये आ गया आपका vector equation of the plane passing through 3 points. Okay, note कर लीजिए वीडियो को पॉज करके। सो, यहाँ पर अब हम देखने वाले हैं किसी प्लेन की इक्वेशन इंटरसेप्ट फॉर्म में। तो इंटरसेप्ट फॉर्म आपने देखा था क्लास 11th में स्ट्रेट लाइंस में कि किसी भी लाइन का इंटरसेप्ट फॉर्म अलग-अलग कंडीशन में। ठीक है, तो यहाँ पर अब हमको प्लेन की इक्वेशन इंटरसेप्ट फॉर्म में देनी है। तो सीधी सी बात है, इंटरसेप्ट मतलब कि एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस को किसी ना किसी point पे ये इंटरसेक्ट कर रहा है। तो जैसे ये point हमने ले लिया अपना पी point, ये ले लिया क्यू, ये ले लिया आर। अब सीधी सी बात है, एक्स एक्सिस पर एक्स कुछ ना कुछ रहेगा, वाई और जेड जीरो रहेगा। तो ये हम ले लेते हैं ए जीरो जीरो, यहाँ पर वाई कुछ ना कुछ रहेगा, एक्स भी जीरो, ठीक है, और वाई हो गया बी और जेड भी अपना जीरो। और आर की अगर बात करें तो इस point के कोऑर्डिनेट एक्स भी जीरो, वाई भी जीरो और जेड कुछ ना कुछ रहेगा, यानी ये एक्स वाई जेड तीनों एक्सेस पे कुछ ना कुछ इंटरसेप्ट कट कर रहा है। तो यहाँ पर अपन डेरिवेशन नहीं करेंगे, अपन सीधा सीधा फॉर्मूला लिख लेते हैं। तो ये हो जाएगा आपका x upon A plus Y upon B plus Z upon C equal to one. ठीक है, समझ में आ गई बात। तो इस तरीके से किसी भी प्लेन का इंटरसेप्ट फॉर्म आप फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, इस पर एक एग्जाम्पल करते हैं सीधा अपन। तो लीजिए एग्जाम्पल नंबर 19 है हमारा, find the equation of the plane with intercept 2, 3 and 4 on the X, Y and Z axis respectively. यानी एक्स एक्सिस पर जो इंटरसेप्ट कट हो रहा है वो 2 है, वाई पर जो हो रहा है वो 3 है और जेड पर जो हो रहा है वो 4 है। मतलब कि एक्स पर इंटरसेप्ट कट होना मतलब ए, वाई पर जो इंटरसेप्ट कट हो रहा है मतलब बी और जेड पर इंटरसेप्ट कट हो रहा है मतलब सी, यानी ए बी सी की वैल्यू दी है हमको। ठीक है, तो A equal to 2, B equal to 3 and C equal to 4। Clear. तो इंटरसेप्ट फॉर्म अपना क्या होता है, यहाँ पर लिख लेते हैं equation of plane in intercept form, ये हो जाएगा x upon A plus Y upon B plus Z upon C equal to 1। Value रख दीजिए, दैट्स इट। तो ये हो जाएगा x upon two plus Y upon three plus Z upon four equal to one. LCM लेंगे इसका तो ये आ जाएगा अपना 12, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, सिक्स एक्स, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, फोर वाई, फोर थ्री ज़ार twelve, three Z equal to one. ये ट्वेल्व इधर चले जाएगा तो ये हो जाएगा आपका six x plus four Y plus three Z equal to twelve.
क्लियर, समझ में आ गई बात? तो इंटरसेप्ट फॉर्म अगर बोला जाता है कभी कि equation of the plane find करना है इन इंटरसेप्ट फॉर्म, तो इससे फाइंड कर सकते हैं, और एग्जाम्पल हमने देख ही लिया, ठीक। तो यहाँ पर अब एक और चीज हम देखने वाले हैं। अगर मान लीजिए कि हमको एक ऐसी प्लेन की इक्वेशन पूछी जाती है which is passing through the intersection of two given planes. अगर हमको ये दोनों प्लेन दिए हैं, पाई वन प्लेन और पाई टू प्लेन, दोनों प्लेन दिए हुए हैं लेकिन दोनों प्लेन इंटरसेक्ट कर रहे हैं। देखिए ये दोनों प्लेन इंटरसेक्ट कर रहे हैं एक दूसरे को, और इस इंटरसेक्शन पर ही तीसरा प्लेन है हमारा, और उस प्लेन की अगर इक्वेशन पूछी जाती है तो आप कैसे फाइंड करेंगे? तो डायरेक्ट हम फॉर्मूला ही लिखते हैं, क्योंकि हमको ये चीज पता है कि देखिए जो इंटरसेक्शन point है इनका आप देख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर यहाँ से लेके यहाँ तक अगर देखा जाए तो ये इनका इंटरसेक्शन point है, और इधर पर हम कोई भी point लेते हैं, ऑब्वियसली हम एक पी point लेंगे, ठीक है, पी point लेंगे जिसके जिसका पोजिशन वेक्टर रहेगा वेक्टर आर, जो कि इन तीनों प्लेन्स को सेटिस्फाई करेगा ही करेगा। तो, तो पाई वन हमारा क्या हो जाएगा, vector r dot vector n equal to vector sorry d, और इसको ले लेते हैं एन वन क्योंकि पहला वाला हमारा ये प्लेन है उसकी इक्वेशन। दूसरे वाले प्लेन की इक्वेशन की बात करें तो vector r dot N two vector equal to D two. तो इन दोनों का जो इंटरसेक्शन है वहां पर अगर कोई प्लेन है तो उसकी इक्वेशन क्या होगी, तो पाई थ्री हमने प्लेन लिया है यहाँ पर, तो पाई थ्री की इक्वेशन क्या हो जाएगी, vector r dot vector n, N one sorry N one plus lambda vector N two equal to D one plus lambda D two. बात समझ में आ गई, क्लियर? तो ये रहेगी आपकी वेक्टर इक्वेशन। अब बात करते हैं कार्टेशियन इक्वेशन की। तो एन वन और एन टू अपने को पता है, तो वेक्टर एन वन क्या हो जाएगा अपना, हम सपोज कर लेते हैं ये हो जाएगा आपका A I cap plus B J cap plus C K cap, और यहाँ पर वन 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 लगाना है ना, और अपना N two vector A two I cap B two J cap C two K cap. बस यहाँ पर वैल्यूज रखना और अपना काम खत्म। वेक्टर आर तो आपको पता ही है X I Y J Z K, ठीक है, और वेक्टर आर अपने को पता है ये हो जाएगा X I Y J Z K, और इसमें जब आप वैल्यू रखेंगे तो आपको फाइनल रिजल्ट मिलेगा A one X plus B one Y plus C one Z minus D one, ये सारे A one B one C one और डी वन वाले हैं, plus lambda A two X plus B two Y plus C two Z minus D two.
क्लियर? लीजिए, तो ये आ गया आपका कार्टेशियन फॉर्म। अब हम करेंगे एक एग्जाम्पल। सो यहाँ पर हमने लिया है एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी, यहाँ लिख देती हूँ मैं एग्जाम्पल ट्वेंटी, ठीक है। तो यहाँ पर हमको बोला जा रहा है find the vector equation of the plane passing through the intersection of the planes this and this. तो देखिए दो प्लेन के इंटरसेक्शन से हमारा जो प्लेन है वो पास हो रहा है और उसी प्लेन की वेक्टर इक्वेशन हमको फाइंड करनी है, ठीक है। And the point this this this, तो ये हम अभी देखेंगे बाद में। सबसे पहले तो हम वेक्टर इक्वेशन फाइंड करते हैं। चलिए, तो सबसे पहले अगर इसको देखें तो यहाँ से ये हो गया हमारा वेक्टर एन, ये भी वेक्टर एन, बट क्योंकि ये पहला प्लेन है तो vector N one, vector N two, D one, D two. So यहाँ से वेक्टर एन वन हो जाएगा I cap, J cap, K cap. Vector N two आपका हो जाएगा two I cap plus three J cap plus four K cap. इसके बाद D one six, D two minus five. तो फॉर्मूला अभी हमने देखा, बस उसमें वैल्यू पुटअप करना है। तो find the vector equation of the plane passing through the intersection of this and this, यानी दो प्लेन के इंटरसेक्शन से जो पास हो रहा है उस प्लेन का वेक्टर इक्वेशन फाइंड करना है। तो यहाँ लिखेंगे, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, equation of the plane one this, equation of the plane two this, ठीक है। प्लेन वन की इक्वेशन को इक्वेशन वन दीजिए, टू की इक्वेशन को टू दीजिए। फ्रॉम फर्स्ट हमको मिला N one D one, from second हमको मिला एन टू डी टू, ठीक है। तो थोड़ा सा सिस्टमेटिक करना है। Vector equation of the plane क्या हो जाएगी अपनी, अभी हमने देखा था vector R dot vector N one plus lambda vector N two equal to D one plus lambda D two, right. इसमें वैल्यू रख दीजिए, तो vector R N one, N one क्या है अपना I J K plus lambda N two two I plus three J plus four K cap equal to D one plus lambda D two. तो डी वन है सिक्स, डी टू माइनस का तो plus minus minus lambda D two, यानी फाइव लेमडा। बात समझ में आ गई, ठीक है। थोड़ा सा इसको और अरेंज कर लेते हैं। तो ये वेक्टर आर तो ऐसी रहने दीजिए, आ, ये हो जाएगा अपना, देखो आई वाले टर्म्स अलग, जे वाले अलग, के वाले अलग, तो टू आई लेमडा और आई, तो ये हो जाएगा one plus two lambda I cap, ठीक है, one plus three lambda J cap, one plus four lambda K cap, तो ये आपकी वेक्टर इक्वेशन तो आ गई, लेकिन यहाँ पर लेमडा है, ठीक है। और यहाँ पर क्योंकि हमको बोला गया एक और एक्स्ट्रा चीज दी गई है कि ये जो प्लेन है ये हमारा point वन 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 से भी पास हो रहा है, मतलब यहाँ से हम हमारे लेमडा की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं। तो सबसे पहले तो इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। ये जो हमारा वेक्टर आर है इसको हम लिख सकते हैं x i cap plus y j cap plus z k cap, रहेगी हमारी ये वाली इक्वेशन नंबर वन मेन वाली, है ना। तो अभी सिर्फ हम क्या कर रहे हैं, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे जिससे ये point जो है इसमें हम रख सके, क्योंकि सीधी सी बात है कि ये आपके प्लेन की इक्वेशन आई है और ये जो प्लेन है ये इस point से पास हो रहा है। अब इस point से अगर प्लेन पास हो रहा है मतलब ये point इस प्लेन की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, बस। चलिए तो यहाँ पर डॉट, ठीक है। अब क्या करेंगे भाई, इन दोनों के बीच में डॉट प्रोडक्ट है तो आई का आई में हो जाएगा, जे का जे में हो जाएगा और के का के में हो जाएगा, ठीक है। और हमको पता है कि i cap dot i cap one, j cap dot j cap one, k cap dot k cap one, तो ये हो जाएगा one plus two lambda x plus one plus three lambda y, one plus four lambda z equal to six minus five lambda, ठीक है। डॉट प्रोडक्ट कर लिया। अब क्या करेंगे, यहाँ पर हम इस x का इस ब्रैकेट में मल्टीप्लाई करेंगे, y का मल्टीप्लाई करेंगे, z का मल्टीप्लाई करेंगे और लेमडा को अलग कर लेंगे, यानी लेमडा वाले टर्म्स अलग। तो देखो x इंटू वन ये हो जाएगा x और टू लेमडा x ये अलग हो जाएगा। तो देखो x का इधर मल्टीप्लाई किया x और टू लेमडा x को अपन अलग कर लेते हैं, मैं थोड़ा सा रफली कर रही हूँ। Y का वन में करेंगे तो प्लस y आ जाएगा, z का वन में करेंगे तो प्लस z आ जाएगा। लेमडा वाले टर्म्स हैं, देखो माइनस तो है ही नहीं कहीं, तो कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। Two lambda x, three lambda y, four lambda z, तो यहाँ से देखो सभी जगह से लेमडा कॉमन आ जाएगा, तो हम ले लेंगे प्लस लेमडा और बचेगा two x, three y, four z. बात समझ में आ गई, क्लियर? चलो बस, तो देखो इसी इक्वेशन को सिंप्लीफाई करके हम ये इक्वेशन लाए हैं और ये इक्वेशन हमारी प्लेन की इक्वेशन है और प्लेन जो है इस point से पास हो रहा है, मतलब ये point इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। तो यहाँ लिखेंगे हम, सो ये point इसमें रख देंगे x की जगह पे वन, y की जगह पे वन, z की जगह पे वन। तो देखो one plus one plus one three, Two one jar two, three one jar three, four one jar four, four plus three seven, seven plus two nine, मतलब nine lambda equal to six minus five lambda. इसको सॉल्व कर लेंगे तो फाइव लैम्डा इधर आएगा तो nine lambda plus five lambda, और ये थ्री उधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा। तो लीजिए लैम्डा की वैल्यू आ गई, बस लैम्डा की वैल्यू यहाँ पर पुट अप कर देंगे और अपना काम बन जाएगा। चलो तो कहाँ किया जाए, चलो तो अब क्या कर रहे हैं, लैम्डा की वैल्यू यहाँ पर हम रख रहे हैं, है ना। तो देखिए थोड़ा सा डायरेक्ट करूंगी मैं, vector r dot one plus two, तो थोड़ा सा यहाँ रफली कर लेंगे, वन प्लस टू लैम्डा कितना है अपना थ्री अपॉन फोर्टीन, तो सॉरी थ्री से नहीं कटेगा ये, ये कटेगा टू सेवन ज़ार फोर्टीन, तो ये आ जाएगा वन अपॉन सेवन। तो one plus one upon seven कितना हो जाएगा, सेवन वन ज़ार seven, seven plus one eight upon seven, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा अपना एट अपॉन सेवन आई, ठीक, plus one plus three lambda, lambda कितना है three upon fourteen, three three jar nine, nine upon fourteen, fourteen one jar fourteen, fourteen plus nine twenty three upon fourteen J cap, ठीक, plus one plus four lambda, ठीक है, two two jar four, two seven jar fourteen, seven one jar seven, three two jar six upon seven, six plus seven thirteen upon seven, ठीक है। तो इन सभी को मैंने थोड़ा सा डायरेक्टली सॉल्व कर लिया। Equal to six minus five lambda, तो six minus five lambda, five three jar fifteen upon fourteen, ठीक है। इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, एलसीएम लेंगे तो आ जाएगा fourteen, seven to jar fourteen, eight to jar sixteen I cap, twenty three J cap, twenty six K cap. समझ में आ रही बात? हमने सिर्फ क्या किया, ये जो लैम्डा की वैल्यू थी ना, इसको इक्वेशन वन में रख दिया, यहाँ पर लैम्डा की वैल्यू रखी, पूरा सॉल्व किया तो eight upon seven I cap plus one plus three lambda की वैल्यू रखी तो ये आ गया twenty three upon fourteen J cap plus one plus four lambda को सॉल्व किया तो thirteen upon seven K cap आ गया। फिर सिक्स माइनस फाइव लैम्डा की वैल्यू रखी तो सिक्सटी नाइन अपॉन फोर्टीन आ गया। अब इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई कर रहे हैं, एलसीएम लेके हम सॉल्व करेंगे। इसके डिनोमिनेटर में फोर्टीन है, इसके डिनोमिनेटर में फोर्टीन है, कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ जाएगा अपना फाइनल आंसर। यहाँ लिख रहे हैं हम एक मिनट, यहाँ पर सिक्सटीन नहीं आएगा और यहाँ पर एट नहीं आएगा, थोड़ा और सॉल्व करते हैं। देखो हमने इसमें मिस्टेक करी है, वन प्लस टू लैम्डा, ठीक, तो वन प्लस टू लैम्डा कितना है, three upon fourteen, two seven jar fourteen, seven one jar seven, seven plus three ten upon seven आएगा यहाँ पर, ओके, ठीक है, और सेवन टू जार फोर्टीन तो टू टेन जार ट्वेंटी, बस क्लियर। चलो तो ये हो जाएगा अपना, लीजिए, तो ये आ गई आपकी vector equation of the plane passing through these two planes and the point this. तो एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी हो गया है हमारा कंप्लीट, ठीक है। तो इसको नोट करना है तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। बाकी आज की क्लास में हम बस इतना ही करेंगे। आज की क्लास में हमने कुछ और अलग-अलग तरह की कंडीशंस में प्लेन की इक्वेशन फाइंड करना सीखा, एग्जाम्पल भी किए, और आई होप कि एग्जाम्पल से आपको थोड़ा बहुत समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हम क्वेश्चंस करने वाले हैं Exercise 11.3 में, ठीक है। सो आई होप कि आज की क्लास में हमने जो कॉन्सेप्ट समझे हैं, जो एग्जाम्पल समझे हैं, ये आपको अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे। वीडियो भी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करिए, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करिए इसी तरह के और वीडियोस के लिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।